चाल और चरित्र चेहरा आपको नजर आ रहा है। जिस तरह से पूरे प्रदेश में सांय सांय की सरकार बनी है, तो सीएम का भी एक खौफ था कि आज जब प्रदेश में आ रहा है पूरे प्रशासन के लोग सजग होते थे, लेकिन नहीं है, जिसके कारण से आज खुलेआम लोग बोलिए माने सोशल मीडिया के माध्यम से दो दो लाख रुपए मांग मांग रहे हैं। मैंने
से रेत का उत्खनन जारी है, वहाँ से मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्य कोतमा और बिजरी वहाँ रेत जा रही है। इस तरह की जो पर्ची भी वायरल हुई है, पंचायत की पर्ची है, क्या कहेंगे रेत का जो उत्खनन हो रहा है?
देखिए, चुनाव के समय बहुत बड़ी बड़ी बातें किए, सीएम दीदी अभी कहाँ चली गई हैं, दीदी का बयान आप लोगों ने सुना होगा। पर देखिए, कहने और करने में धरातल में बहुत अंतर है। जब मैं विधायक था और हमारी छत्तीसगढ़ में जब हमारी सरकार थी तो मुझे नहीं जानकारी कि वहाँ पर इतने बड़े पैमाने पर मध्य प्रदेश से केल्हारी और बिछिया टोला से जो रेता जा रही है, अपने सरकार में नहीं था। पर मैं दीदी से आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि इसको संज्ञान में लेना चाहिए। कार्रवाई सिर्फ मुँह से, सोशल मीडिया से, न्यूज़ में कहने से नहीं होगा कि वहाँ पर मवाई नदी का रेत पूरा खाली हो गया, फिर यहाँ का भी रेत खाली हो जा रहा है। तो सिर्फ कहने से काम नहीं होगा, जिससे स्पष्ट होता है कि इसके अंदर कुछ दाल में काला है।
भगवानपुर के एक भाजपा नेता है राकेश वर्मन, वो कोटा रोड के समिति प्रबंधक जो है, उनसे जो रमाकांत पांडे हैं, उनसे वहाँ पे गड़बड़ी का मामला सामने आया था, तो उनको मामले को जो है निपटाने के लिए दो लाख रुपए की मांग की जा रही थी, आडियो सामने आया है, इस मामले में आप क्या कहेंगे?
भाजपा का चाल और चरित्र चेहरा आपको नज़र आ रहा है। जिस तरह से पूरे प्रदेश में साय साय की सरकार बनी है और काम भी पूरे प्रदेश में और पूरे क्षेत्र में सांय सांय चल रहा है, चाहे वो अवैध लेने की बात हो, चाहे क्राइम की बात हो, चाहे घटनाओं की बात हो, पूरे प्रदेश में अंकुश पूरी तरह से समाप्त हो गया है। इसलिए आज देखिए लोगों में डर भय पूरी तरह से समाप्त हो गया। जब हमारे भूपेश बघेल जी की सरकार थी, लोगों में एक डर था, एक दहशत था। जब आप सीएम आते थे तो सीएम का भी एक खौफ था कि आज जब प्रदेश में आ रहा है पूरे प्रशासन के लोग सजग होते थे, लेकिन वर्तमान में ऐसी स्थिति नहीं है, जिसके कारण से आज खुलेआम लोग बोलिए माने सोशल मीडिया के माध्यम से दो दो लाख रुपए मांग मांग रहे हैं। मैनेज के लिए कलेक्टर को देना पड़ेगा, इसको देना पड़ेगा, उस देना पड़ेगा, तो भी माननीय दीदी के क्षेत्र में तो भी कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। आने वाले दिन में इसको लेकर हम लोग बड़ा आंदोलन करेंगे।